धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
नमस्कार, धाकड़ खबर से मैं निर्मलेंदु। बंगाल के इस बुलेटिन में आज हम सात खबरों से आपको रूबरू करवाएंगे, जिनमें तीन खबरें चलते चलते भी होंगी। आज की पहली खबर है दुर्गा पूजा समिति में दरार। अमित शाह को लेकर दुर्गा पूजा समिति में दरार पड़ गया है। एक ही कमेटी में कई सदस्य होते हैं, आपस में सदस्य भिड़ गए। किसी ने किसी को कहा कि हमसे पूछा नहीं गया, किसी ने कहा कि नहीं आपसे पूछा गया। दरअसल क्या है, रविवार सुबह अमित शाह को लेकर एक समिति में मतभेद शुरू हो गया। सॉल्ट लेक समिति है, सॉल्ट लेक पूजा समिति, और ये बीजे ब्लॉक में ये पूजा संपन्न होगा। यहाँ पर अमित शाह को एक तारीख को उद्घाटन के लिए बुलाया गया, लेकिन उसी पूजा पंडाल में कल सुबह जब चाय पर लोग बातचीत कर रहे थे, जब चाय का दौर चल रहा था, बंगाल में एक संस्कृति है अड्डा मारना, वो अड्डा चल रहा था। उस अड्डे के दौरान आपस में बहसबाजी हो गई और बहसबाजी होते होते कुछ ऐसी बातें हो गई जो आ, मतलब ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी बात है इसलिए कि अमित शाह को बुलाया जा रहा है। कुछ लोग उससे नाराज़ हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं बुलाया जा, हमने इसलिए गया क्योंकि उनको केंद्रीय मंत्री के हिसाब से बुलाया गया, बीजेपी पार्टी के रूप में उनको नहीं बुलाया गया। वहाँ पूजा समिति के अध्यक्ष हैं उमाशंकर घोष दस्तीदार। उन्होंने इस बात पर संवाददाताओं से कहा कि हमने उनको इसलिए बुलाया क्योंकि वो हमारे देश के गृह मंत्री हैं और कोई इसमें रंग ना डाले, इसमें कोई रंग, राजनीतिक रंग की गुंजाइश नहीं है। दरअसल बंगाल में घर घर में अड्डा चलता है, घर घर में अड्डा चलता है, चाय की दुकानों में अड्डा चलता है और वहाँ पर अड्डे में बैठकर अखबारों में क्या छपा और क्या नहीं छपा उस पर खूब बहसबाजी होती है। और बहसबाजी तो कई बार ऐसी होती है कि होते होते मारपीट की नौबत आ जाती है, लेकिन खैर यहाँ ऐसी कोई बात नहीं हुई है और इस दरार जो है वो दरार शायद मिट गया है, लेकिन फिर भी लोगों को जब तक उनका उद्घाटन नहीं करते तब तक एक चिंता की बात है। अब हम दूसरी खबर पर आते हैं। दूसरी खबर है सीबीआई ने तेज कर दी जांच, मुकुल राय पर तेज कर दी जाए। मुकुल राय के घर पहुंच गए सीबीआई। सीबीआई की टीम मुकुल राय के घर कल पहुंची और उनके साथ थे वो आईपीएस अफसर उनको लेकर उनके घर में पहुँचे तहकीकात करने के लिए, जानने के लिए और देखने के लिए कि उन्होंने घूस कहाँ लिया था, क्योंकि आईपीएस अफसर का कहना है, मिर्जा नाम है उनका, मिर्जा का कहना है कि उन्होंने घूस उनके घर में जाकर दिया था। अब बात ये आती है कि शनिवार को ढाई घंटे तक पूछताछ के बाद रविवार को फिर उन, उनके घर पहुँचे सीबीआई। साथ में थे अफसर, आईपीएस अफसर। उन्होंने बताया कि इसी घर में, सॉल्ट लेक के इसी घर में बैठकर एल्गिन रोड, कल दक्षिण कोलकाता के एल्गिन रोड पर स्थित है मुकुल राय का घर, और वहाँ पर उन्होंने पूरे घर को देखा और वहीं पर मिर्जा ने कहा कि इसी घर के तीस, तीन तल्ले के रूम में हमें पैसे दिए हैं। लेकिन मुकुल राय कह रहे हैं कि हमने कोई पैसे नहीं लिए। अब इस बात की तहकीकात चल रही है कि पैसे लिए गए या पैसे नहीं लिए गए, या तो पैसे लिए गए होंगे या पैसे नहीं लिए गए होंगे, लेकिन इस पर अभी साक्ष्य नहीं मिल रहा है। बातचीत पर आधारित है और बातचीत पर आधारित जब तक उसका फुटेज नहीं मिलता है, साक्ष्य नहीं मिलता है, तब तक कोई केस नहीं बन पाता। इसलिए ये अभी चल रहा है और ये जांच अभी चलेगी। लेकिन इसी बीच जब वो बाहर आए मुकुल राय, तो संवाददाता ने उनको घेर लिया और घेर कर जब उनसे पूछा गया इसके बारे में, तो उन्होंने दो लाइन बताया, वही कि ममता जी हमें फंसा रही हैं। अब ममता जी फंसा रही हैं या वो खुद फंस गए अलग बात है, लेकिन उन्होंने यही कहा कि ममता जी हमें फंसा रही हैं, हमें शाही साजिश के तहत फंसाया जा रहा है। खैर, हो सकता है कि उनको फंसाया जा रहा हो, लेकिन अगर आग नहीं होती है तो धुआं नहीं निकलता है, कहीं ना कहीं तो आग होगी, इसलिए धुआं निकल रहा है। अब मैं आपको तीसरी खबर की ओर लेके जा रहा हूँ। तीसरी खबर ये है कि बंगाल में अचानक ज़बरदस्त बारिश के कारण पानी पानी हो गया पंडाल, सारे पंडाल धुल गए, न धुल गई पूजा पंडालों की सजावट, और पंडालों में जो समितियां बनी हुई हैं, जो लोग हैं, वो लोग परेशान हो गए हैं। Rabindra Sarani, college square, Thanthania Kalibari, Bara Bazar, lake town, Ultadanga, new town आदि पानी पानी हो गया है। और ये जो आप मैंने नाम लिया, इन सब जगहों में दुर्गा पूजा बहुत बड़े लेवल पे हुआ करता है और इसलिए वहाँ के जो पूजा समिति के लोग हैं चिंतित हैं। लेकिन अभी चूँकि षष्ठी से वहाँ शुरू होती है पूजा बंगाल में, इसलिए अभी लोगों को थोड़ी राहत है। आगे इन लोगों का मानना यह है कि दो दिन तीन दिन तक, आ, तीन दिन अभी बाकी है, तो लोग दुर्गा माँ से प्रार्थना कर रहे हैं, खासकर महिलाएं प्रार्थना कर रही हैं माँ से कि माँ हमें आपके दर्शन के लिए समय दो ताकि बारिश ना हो।
चौथी खबर भी दुर्गा पूजा से ही जुड़ी हुई है। दस करोड़ सोने से सजा दी गई प्रतिमा। दस करोड़, हम लोग दस करोड़ के लिए तरस जाते हैं, वहाँ पर दस करोड़ से प्रतिमाएँ सजाई जा रही हैं। दरअसल माँ दुर्गा, माँ सरस्वती, माँ लक्ष्मी, भगवान कार्तिक और भगवान गणेश की प्रतिमाओं को दस करोड़ सोने से सजाया जा रहा है। वीआईपी रोड के दोनों ओर इस पूजा में एक खास बात भी है। इस पूजा में चंद्रयान टू चंद्रयान टू के चाँद तक के सफ़र को दिखाया जाएगा। कैसे दिखाया जाएगा? सड़क के दोनों ओर इन्होंने चंद्रयान टू का जो दृश्य बनाया है, वो दृश्य चाँद तक आपको कैसे गए, वो सारी दृश्य आपको देखने को मिलेगा। 100 फुट ऊंचा पंडाल है और इसके साथ ही वहाँ बांस, लकड़ी और फाइबर से इस पंडाल को बनाया गया है। इस पंडाल की खासियत यही है कि 10 करोड़ से बनाया गया है। लोग यहाँ इस पूजा को देखने के लिए बहुत आतुर हैं और वहाँ के चैनलों में और वहाँ के अखबारों में इस पूजा को लेकर काफ़ी चर्चा है, चाय के दुकानों में चर्चा है। लोग निश्चित रूप से सप्तमी अष्टमी को दिन इस पूजा को देखने जाएंगे। अब हम आपको चलते चलते की खबरों से रूबरू कराते हैं। चलते चलते की सबसे बड़ी खबर यह है कि राष्ट्रपति कोविंद राष्ट्रपति बेलूर मठ जाएंगे। दो दिन के दौरे पर कोल पश्चिम बंगाल आ रहे हैं और पश्चिम बंगाल आकर उन्होंने वो सबसे पहले बेलूर मठ जाएंगे एक कार्यक्रम को संबोधित करने के लिए। हम आपको बता दें कि राष्ट्रपति जी का ये पहला दौरा है राष्ट्रपति बनने के बाद। पुलिस की पूरी व्यवस्था है ताकि कोई दिक्कत ना हो। और बेलूर मठ के बाद वो बनु हुगली में राष्ट्रीय दिव्यांगजन संस्थान में आयोजित एक कार्यक्रम को संबोधित करेंगे और अपनी बात रखेंगे। पूजा के समय वो आए हैं तो पूजा से संबंधित भी कुछ बातें वो हमसे शेयर करेंगे। चलते चलते की दूसरी खबर है आसनसोल। आसनसोल में 15 अक्टूबर तक 15 अक्टूबर तक कराएं मतदाता कार्ड का सत्यापन। दरअसल आसनसोल में 21 लाख मतदाता हैं और 10 फीसदी भी लोगों ने सत्यापन नहीं किया है। मतदाता सत्यापन नहीं करने के कारण जो दिक्कतें आती हैं उसके लिए डीएम सक्रिय हैं। डीएम ने मोबाइल पर और लोगों को मैसेज विभिन्न माध्यमों से भेजा कि आप लोग 15 अक्टूबर तक मतदाता कार्ड का सत्यापन करें। आप लोग मोबाइल से भी कर सकते हैं, ऐप है, एक नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल है एनवीपीएस, उसके माध्यम से भी आप मतदाता कार्ड का सत्यापन कर सकते हैं। और ये अगर आपने समय पर नहीं किया, 15 अक्टूबर नहीं किया, तो आपका नाम मतदाता सूची से निकाल दिया जाएगा। इस बात का ध्यान रखें। इसलिए आसनसोल के जनता को हमारी भी अपील है कि आप मतदाता मतदाता कार्ड का सत्यापन तुरंत कर लें।
एक खबर और है चलते चलते में, कोलकाता के पोकर क्लबों में कोलकाता पुलिस की छापेमारी। पोकर क्लब जो छोटे छोटे क्लब होते हैं जहाँ पर जुआ वगैरह चलता है, अड्डा चलता है, इस क्लब में जो सबसे बड़ी बात यह है कि कोलकाता का मशहूर बिरयानी सेल पर अरसनाल का मालिक, ये बिरयानी सेल बहुत बड़ा एक वो है रेस्टोरेंट है जिसमें उसके मालिक पकड़े गए हैं और उनके मालिक का नाम है अख्तर परवेज़। ये असलान के मालिक हैं और जेपीसी मुरलीधर शर्मा ने छापेमारी की। इस छापेमारी में चौदह लोग गिरफ्तार हो गए। कुल मिलाकर पंद्रह लोग हैं जो गिरफ्तार हुए हैं। 400 पोकर चिप्स, एक राउडर, एक वीडियो रिकॉर्डर और खेल के 12 कार्ड जब्त हुए हैं। तो इस दौरान, पूजा के दौरान, दिवाली के दौरान हमारे सारे पोकर क्लब्स बहुत सक्रिय हो जाते हैं। तो उस सक्रियता में क्या होता है, कई बार बड़ी बड़ी घटना घट जाती है। इसी के मद्देनज़र यहाँ छापेमारी की गई और यहाँ से चौदह लोगों को गिरफ्तार किया गया। इसी के साथ नमस्कार, इसी के साथ आपसे हम आज विदा लेते हैं। हम चाहते हैं कि कल की तरह आपने जिस तरह से हमें हमारा स्वागत किया, का आपने जिस तरह से हमारी हौसला अफजाई की, उससे हम बहुत खुश हैं और मुझे लगता है कि आपकी ये हौसला अफजाई हमारे लिए आगे वरदान साबित होगा। हम चाहते हैं कि आप खूब देखें और हमारे वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आगे लोगों को बताएं कि बंगाल की खबरें किस तरह से हम दे रहे हैं। अगर आपके पास भी कोई बंगाल की खबरें हो तो हमारे वेबसाइट तक या हमारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, संपर्क करके खबरें दे सकते हैं। उसके लिए हम आपको धन्यवाद देंगे कि आपने हमारा साहस बटाया।